नहुश्कार मैं दानिश अंजार और आप देख रहें पियार भी वक्त वक्त पे बीजेपी ऐसी फर्मान लेकर चली आती है ऐसे फैसले लेकर के चली आती है जिससे उनके साथ ही जो संयोगी दल है वो कहीं न कहीं बिदक जाते हैं वो कहीं न कहीं विरोधा भास दबी उत्तर परदेश में जो योगी सरकार अपने पास लेना चाहरे थी उसके बाद क्या हुआ संयोगी दल उनके ही पार्टी के जो है वो विरोध में खड़े हो गया कि इस बिल को पास ना किया जाए अब वो बिल क्या हो गया ठंडे बक्से में चला गया चाहे वह उत्तर संद्री हो नितिश कुमार हो सब लोगोंने खुलकर विरोध किया अब क्या खबर है खबर यह है कि आज 44 संसोधन के साथ वह पास कर दिया गया पारित कर दिया गया इससे किसको नुकसान हुआ इससे सीधा-सीधा नुकसान पोलिटिकल दिठ किसका हुआ बीजे-पी के भाई आखिर में उसका नतीजा क्या हुआ उससे फायदा लेने के बाद BJP किस तरीके से उस पार्टी के पॉलिटिकली दिथ कर दी आज वो पॉलिटिकल दिथ दो पार्टियों का हो गया है वो दिथ किसका है वो दिथ है जेडियू के नितिश कुमार का वो दिथ है टीडिपी के चंद्रबाबू नाइडू का हम ये इतनी बड़ी बात क्यों कह रहे हैं क्योंकि टीडिपी चंद् समर्थन करना परा वक्षवोड बील के संसोधन का नितीश कुमार को समर्थन करना परा वक्षवोड बील के समर्थन का नितीश कुमार तो वही नितीश कुमार थे जो वक्षवोड में को जादा सो जादा आजादी अपने परदेश में दी भीहार की बात कर रहे हैं तो खबर नितिएष कुमार की राजनेतिक दित चंडर्बाभु नाइडू की राजनेतिक दित हो चुकी है चंडर्बाभु नाइडू आप उनको अक्सर देखते होंगे सेकूलरòng है मुसल्मानों का अच्छा-खासा जोला भारके वोट लेते हैं तब ही मंतरी बनते हैं पहले करते थे कि आरक्षन मुसल्मानों का जारी रहेगा इस तरह का ब्यान जब प्रधानमंतिरी मोदी से वो मिलकर गडबंदन करके आए उसके बाद भी उन्होंने दिया मुसल्मानों के दावत में चाहे वो रमदान की बात हो निमास परते हुए भी देखे जाते थे चंद्रबावु नाइडू मतलब इतने कटर मुस्लिम समर्थ तक किन मजबूरियों के तहत आज वक्ष वोट का जो है संसोधन का जो बिल का जो है समर्थन कर दिये तो कहीं न कह के मुस्लिम निता का इस तरह का ब्यान आना और साफ इसारा कर रहे नितिश कुमार को कि मुसल्मान इस से बिदकर लालू परशाद यादव के पास चले जाएंगे लालू यादव के हो जाएंगे मुसलमान सबसे पहले आप वीडियो देखिए गुलाम रसूल बलियावी उ उसको वापस कर दीजिए, इसका बिल ले आईए, तो ये देश हित में भी होगा, जन हित में भी होगा, चवन्नी देना नहीं, और सिक्का का हंगामा, कि हमने मुस्लिम मकलियतों को ये दे दिया, वो दे दिया, इसकी विज़रूत नहीं पड़े, मैं यहाँ, मैं यहाँ एक बात और पूछू, क्या जितने हमारे मठ हैं, आंगन बाड़ी है, मठ और आंगन बाड़ी में भी ये संसोधन लाएंगे, तो बुलावे पूरे देश बरके हमारे मठा धीसों को, one country, one nation, तो उसमें किलियर करें, कि जो वक बोर्ड में हो रहा है, वही मठ और मठ की जमीनों पर भी होगा, अब आ जाते हैं उस लिस्ट पे कि बीजेपी किसको किसको जो है खतम कर दी, पोलिटिकल देथ, और यह देथ नितिश कुमार और टीडीपी का भी आने वाले समय में होना असंभव नहीं है, क्योंकि नितिश कुमार जिस तरह मसलमानों के किये हैं, नितिश कुमार ने कबरिस्तान की घेराबंदी का मामला हो, नितिश कुमार ने सबसे ज़्यादा कबरिस्तान की घेराबंदी अपने सरकार में किया, नितिश कुमार ने मदर्से में जो सरकारी सिक्षक हैं, जो पढ़ाते थे, उसको सरकारी करन करने क का काम किया उसको सैलरी देने का काम किया तो नितिश कुमार मुसलमानों को लुभाने के लिए इन तमाम काम को किये लेकिन इन तमाम काम पर पानी पिर गया आज जब संसद में नितिश कुमार के सांसद ने इस बिल का समर्थन कर दिया लेकि कौन-कौन से पाटी और भी निति नितिश कुमार का क्या यह जो लिस्ट आप ऊपर देख रहे हैं जिसमें एक खाली जगह है क्या अगला नाम नितिश कुमार का स्ट निग पूलिटीकल आप पथ पुर्फ केंद्री मंतरी अश्वनी चौबे ने क्या कहा था आने वाले समय दोहजर पत्चिसमें बिहार में बीजेपी बड़े भाई की भुमिका में चुनाव लड़ेगी मतलब मुखमंतरी के पत से नीचे बीजेपी चुनाव लड़ेगी बड़े-भाई की-ब्हुमिका में अब देंगे लिस्ट देखिए पार्टीज डाइड विजएपी देखिए लिस्ट सिफसे ना देखिए नसीपी बीजडी यसीपी जेडियेस बी आरेस एईडियम के अकाली पीडीपी जीजेम आरेलपी इनका भविश्च क्या हो गया अब अगला नंबर किसका है अगला नंबर कुमार तो वक्त वक्त पर यह डिखाते रहे हैं चाहे निति आयोक कि बैठक पर्धारमंत्री मोदी ले रहे हो तमाम जो संहिवकी दल हो या पिर अपने पार्टी के मुखमंत्री मोदी की मिटिंग में लेकि नितिश कुमार नहीं जाते हैं इंडिया गटबंदन के साथ दरजा दिलाने की माँगो चाहे वो मांग अगनेवीर पे समिख्षा करने की मांगो चाहे वह मांग व्यूलर बमंत्राले की मांग व illustri तो यह सब देध में दिश्च कुमार खुत गई त्यारी कर रहे हैं अब नितीश कुमार के पास दो ही ऑप्षन है एक ही ऑप्षन है वह त्युपी के पास भी वह ऑप्षन है कि बीजेपी से खुद को किनारा कर ले अगर वह अपनी राजनुतिक भविश अपने अपने परदेश में उजल देखना चाहते आने वाले समय में ग Always about बीहार में भी है और अभी बिहार में किया इस्तिती है नितीश कुमार की नितिश कुमार के इसी सब कदम के वज़से ला उपडशाद करहीं कहीं बिहार में मजबूत है यह उनके नेता वी नितिश कुमार के तो आप देखना दिल्चस्प होगा कि नितिश कुमार एक मात्र विकल्प नितिश कुमार चंद बाभु नैडू के पास है कि वह इंडिये को छोड़ दे सिर्फ एक जो अपने बल्यावी का आपने दिखा है बल्यावी का ब्यान देखिया परधान मंतरी मोदी से आगरा पहले मुस्लिम जमास से राहे ली जाए फिर संसत में पेशो ये गुलाम गौस कह रहे हैं तो यह तो पुर्व में सब हो गये पुर्व संसत पुर्व मल्स समाखान ने का भाजपान नेता कभी भी कुछ बोल देते हैं जिससे नुकसान हो जाता है उनकी बातों से मुसल्मान भावनाओं में बैह जाते हैं इसे लालू परशाथ को और बढ़ावा मिलता है जबकि उन्होंने खुद मुसल्मानों को सिर्फ ठगने का काम किया हाला कि मं सबाव चुनाव में इनका 70% मिलेगा तो यह दावा कर रहा है कि 25% मुसल्मान पिसली बार वोट किये थे हाला कि उस वक्त एक आक्रोश था क्योंकि छोड़के गया थे इस वार उमीद लग रही थी कि जो है भी मुसल्मान को वोट करेगा लेकिन अब अब उनके मुसलिम न सब्सक्राइब को आगा कर रहे हैं क्या पॉलिटिकल केरियर इनका होने वाला है यह तो वक्त ही बताएगा और आने वाले समय चुनाव में ही पता चलेगा तो फिलाल इस खबर में तरह ही मिलता अगले वीडियो सब्रें हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद